ओम नवाशिवाय सिरियल को फूल HD क्वालिटी में पूरा देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दवाए ताकि आपको हमारे नएने एपसोर्ट्स देखने को मिलते रहें मैं ओमकार हूँ परमशक्ति की परमसद्दा को श्रेष्ठ मान का उनका स्मलन करते रहने वालों के जीवन का मैं श्रिंगार हूँ किन्द अहंकार में स्वैम को स्रेष्ठ और अन्य को निक्रष्ट मानने वालों की मैं भीशन प्रहार हूँ मैं ओमकार हूँ मामी तारा उपमन्यू को गाय का दूध निकालने के लिए कहती है किन्तु गाय की ठोकर से दूध गिर जाता है तो मामी का क्रोध उस पर तूट पड़ता है वो अपने पुत्र पुरंदर को दूध पिलाती है और उपमन्यू तरस्ता ही रह जाता है उधर नारत पिता के घर जाती हुई पार्वती जी को लटा देते है मामी तारा के अत्याचारों से उपमन्यू भूखा प्यासा शिव भक्ती के लिए वन में निकल जाता है उसके और काली गाय के नन लोटने से मामी उसे चोर मान लेती है उपमन्य को शिव भक्ती करते हुए नारत देखते हैं पार्वती शिव की पूजा करने आती हैं, किन्तो शिव अद्रश्य हैं, नारद वहां आते हैं कैलाश पारवत से अद्रश्य हो शिव जी, उपमन्नी की भक्ती पर इछाले में हैं, इंद्र के देश में उसके समक्ष पांचते हैं अम नमस्षिवाय, ओम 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 नमस्षिवाय कि देखो कौन आया तुम्हारे सामने आके खोलो उपमन्यू उपमन्यू त्याग करो इस कठिन तबस्या का तुम्हारी आयू तब करने की नहीं सुख भूगने की है आके खोलो उपमन्यू प्रियोपमन्यू मैं तुम्हारी दरिद्रता दूर करने आया हूं। तुम्हें सुख प्रधान करने आया हूं। ऐसा सुख जिसकी तुमने कभी सुख में भी कलपना नहीं की हुई। आप सुख के राजा इंद्र महराज है। हाँ स्वर्क अधिपती देवराज इंद्र हूँ मैं आपको अनिकान एक प्रणाम पर इंद्र महराज मैंने न तो आपकी आराधना करके आपको बुलाया और न स्वर्क के सुप की काम ना की है फिर क्यों आपने आराधना में विखने डालने आ गए हैं क्या मैं तुमारी आराधना में विखने डालने आया हूँ अरे भूले बालक मैं तो तुमारा हित करने आया हूँ पर ये तो बताओ कि तुम आराधना किसकी कर रहे हो देवों के देव भूलेना भगवान शिर की अरे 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 उस भभूत धारी भूतनात की आ बड़ी बाते कर रहा है आप तीनों लोकों में पूझे जाने वाले भगवान शिव का नाम चोटे मन और खोटे शब्दों से ले रहे हैं अरे वालक होकर बड़ों की भाती तक करता है सत्यों को समझने की ना तेरे पास आयू है ना नुभव फिर ज्यान कहां से होगा मैं तेरा हिस सोच रहा हूँ वालक मैरा हिस सोचने की लिए भगवान शिव को अप्शब्थ कहना क्या आवश्यक है इंद्रumahaaraj? कि तुम्हें ये ज्यान दे सकूं कि शिव की आराधना में अपना समय नश्ट न करो तमें तनीकभी लाप होने वाला नहीं है तुम सुंचो जिसके पास भमूत के अत्रेक तनीक कुछ भी नहीं है वो तुम्हें क्या देगा देने लेने का विचार तो व्यापारी करते हैं इंद्रमाराज, आराधना करने वाले आराधक नहीं, मेरी माता और स्वर्गय पिता ने मुझे यही ज्ञान दिया है, कि इस जगत में शिव से श्रेष्ट, अन्यक कोई वर्दाता है ही नहीं, और माता पिता का दिया हुआ ज् वो शम्शान वासी और श्रेष्ट वर्दाता, किस भ्रह्म में पढ़े हो उक्मन्यू, मेरे भ्रह्म के कारण आप क्यों चिंता में पढ़े हैं इंद्रमाराज, अपना भ्रह्म मुझे प्रिय है, आपसे विलम प्रातना है, कि आप यहां से चले जाएं, और मुझे शेव अराज मा करने दे, अरे निर्वद्धी, तु तो ग्यान शून्य और अनुभव शून्य है, तुझे तो ग्यानी नहीं है, कि शेव कभी किसी का कुछ हित नहीं करता, मैं स्वर्ग का समराठ, तेवताओं का राजा, स्वयम तेरे पास आया हूं, तेरे दुख निवारन के तुझे स्वर्ग ले जाने के लिए, स्वर्ग की सुख सुईधाय प्रदान करने के लिए, और तु है कि अपनी हट पर आणा हुआ है, अरे मूर्ग बालक, बड़े बड़े रिशी मुनी, और ध्यानी ज्यानी भी, निरंतर कठोर तपस्या करने के पस्चात, स्वर्ग की एक जलक तक नहीं पा सकते, और मैं तुझे वहां का स्थान और सुक उपलत करवा रहा हूँ, इंद्रो महराज, आप तो अपनी गरिमा भी भून गए, अब मुझे तो ला जाती है आपसे कुछ कहते हुए, आपको उत्तर देने के लिए, यदि मेरे शब्दों में कठोरता आई, तो उसका प्रभव मेरी आराधना पर पढ़ेगा, कहो तो, तुम क्या ना क्या जाते हैं? यही कि आपने मुझे क्या कोई रुका या लोभी पक्षी समझ लिया है, और क्या आपका स्वर्ग्य सुक कोई दाना है, जिसे आप बार बार मेरी और फेक रहे हैं, ताकि मै से चुबलू और भगवान शिव की आराध्मा से विचलित होकर लोग से भरे आपके सुख्जाल में फर्जाओं, नहीं, ऐसा नहीं होगा, अब आप चाहे रहे, अथ्वा जाएं, मैं अपने आराध्य भगवान शिव के चर्णों में जाता हूँ, ओ नमस्षिवाय, नमस् देवराज इंद्र की खुशल नहीं, मुझे तुरण जाकर देवराज इंद्र को सावधान करना होगा, चलो नारध, नारायन, नारायन, नारायन मन तो वाणी को प्रेरित कर रहा है कि कहू कल्यान भव किन्तु आत्मा का संकेत है कि मिथ्या चरण करके सत्य को प्रकट करना पाप है क्या कुछ अनिष्ट की आशंका है देव रिशी भोग के पश्चा तो रोक के होने की आशंका ही नहीं रह जाती रोक का होना यह निश्चित सत्य है और यह सत्य आप भी जानते हैं देव गुरु आपका संकेत हमारे संकोच न करें देवराज मेरा अभिप्राय आपकी स्वभागे पूरुण जीवन शहली से ही है मैं तो आपको और समस्त देवगण को बधाई देना चाहता हूं कि विधाता ने आपको कैसा विरास पूरुण जीवन प्रदान किया है स्वर्क का संपूरुण सुख सांदर्य और यौन यहां उन्माध है गीत संगीत और मृत् प्रद्चा कर रहे थे हां देवराज भोगी जब तक भोगों को भोगता है तब तक रोग आपस में चर्चा करते हुए भोगियों के समीप आही पहुचते हैं नाराहे नाराहे देवर्शी आपकी वाड़ी में व्यंग का भार अनुभव हो रहा है अभी तक आपको करने का आयोजन हो रहा है आप किसके विश्य में कह रहे हैं देवर्शी अब क्या बताओं और ना बताओं तो क्यों न बताओं सोचता हूं बता ही पर क्यों बताओं और बताओं भी तो कैसे बताओं बताओं सदा बताते हैं वैसे बताएं सदा जब बताता रहा हूं तो व इस बार क्या कोई मानव है अरे देवराज मानव होता तो चिंता नहोती कैसे बताओ देवराज तो क्या कोई रिशी मुनी तपस्वी है देवराज रिशी मुनी और तपस्वी आपकी कूट नीती के समक्ष कहां टिक पाए है उन सब के पास तो आपने अपसराय भेज कर उनका तब खंडित करणाला है ना राय ना दानव नहीं मानव नहीं रिशी मुनी तपस्वी भी नहीं तो फिर कौन है देवर्शी कौन है वो जो इस स्वर्क पर अधिकार करना चाता है देवताओं के होने का तो प्रश्नी नहीं उड़ता बताओ क्यों नहीं वो इसलिए क्योंकि देवताओं को तो स्वर्ख प्राप्थ ही है नारायड नारायड जिन देवगण को स्वर्ख प्राप्थ है उनके अतिरिक भी तो अन्यदेव है फिर तो त्रिदेव ही है कि अदिए अदि गयां विश्णु और महेश पर देवर्शी क्या इन तीनों में से स्वर्ग का कोई उच्छुक है ब्रम्हा और विश्णु भी इनके सम्मुक नाराय नाराय अब बता भी देवर्शी क्या आप भूलिना की बात कर रहे हैं आपका अनुमान सत्य निकला देवी सची देवर्शी भगवान भूलिना स्वर्ग पर अधिकार करना चाहते हैं और क्यूं ताकि आपका या मोद प्रमोद और भोग विलास सदा सदा के लिए समाथ हो जाए मुझे नहीं लगता कि भगवान शी शंकर ऐसा करेंगे लगता तो मुझे भी लेहीं देवर्शी नाराय नाराय अर्थात आपको मेरी वानी पर विश्वास नही देवराज है तो फिर आप स्वयम जाकर देख लें कहां मिंध्या चल देवराज मिंध्या चल गुर्देव यह क्या निश्ट होने जा रहा है देवराज अवश्य आपसे भूल हो गई है आपको शीग रही भोले नात के पास जाकर उनसे क्षमायाचना मांगनी चाहिए यह तो अटल सत्य है कि देवरीशी कभी असत्य भाषन नहीं करें कि ऑम नमस्षिवाईיד हेभक अब आरंभ होती है तेरे भक्ति की अगनी परीक्षा ऑम नमस्षिवाई अब भी समय हरे अज्ञानी, मानले मेरी बात, त्याग दूशिव का विचार नहीं, रां त्याख सकता हूँ, किन्टु भगवान श्रिव का विचार और भक्ती नहीं त्याख सकता बोले नाथ मेरे वेश में, हाथ में गदा, वस्तरवी में रही जैसे, क्या कारण हो सकता इसका? अंतिम बाहर विचार कर ले अज्यानी बालक, मैं तुझे स्वर का स्वामी बना सकता हूँ नहीं चाहिए मुझे स्वर्व, मुझे केवल शिवदर्शन चाहिए, शिवचर्णो का प्रसाद चाहिए, बोलो, दिला सकते हो नहीं, बस, तुम मुझे क्या शिवदर्शन कराओगे, मैं स्वयम शिव को प्रसंद करूंगा ओ म चाहिए, ओ म लोगिए, ओ म यो नहीं, ओ म चाहिए, ओ मर जीवदर्शन करे खिए ओमना मशिवाई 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 ओम नमशिवाय ओम नमशिवाय ओम नमशिवाय ब्रु का प्रवोति कहां है आप मेरा कश्च दूर करे माभवानी मेरा कश्च दूर करे रक्षा करें मेरी माता रक्षा करें देवराज इंद्र आप इतने व्यथित क्यों है उठिए बताइए क्या हुआ अभी तक तो कुछ हुआ नहीं है मा किन्तु होगा तो अनर्थ होगा इस अनर्थ से मेरी रक्षा करें माता इस अनर्थ से मेरी रक्षा करें देवराज इंद्र उस अनर्थ का नाम तो बताईए मां भगवाई शिव मेरा रूप धारण करके स्वरिक पर अधिकार करने और उसे उपमन्यों को देने का विचार कर रहे हैं पर वे हैं कहां विंध्याचल के बन में वहां वे उशिव भक्त बालकपर क्रोधित और क्रिपा का है देवराज हां वे क्रिपालों अवर्षय हो सकते हैं रम का प्रश्नी नहीं उड़ता है माता स्वयम देवरिशी नारत ने मुझे बताया कि भगवान शिव शंकर ने स्वर्ग पर अधिकार करने का मिश्य कर लिया है माता आप चलकर उन्हें समझाए कि वो मुझ पर द सब्सक्राइब को सब्सक्राइब आख अमद्थ मैं रइख ness origin अधिए व्युक्त कैण संट से मात शनपर आहां मुझे जितनाग आता है जैसा आता है मैं आपका नाम ले रहा हूं नद्का रहा हूं एंश व्य मतं मां को है कर पुकारता हूं तो September 11 आप भी शिव है, ओम है, मेरी पुकार सुनो, मुझे दर्शन दो भगवान, मुझे दर्शन दो, तुम तो सारे जगत के पिता हो, मैंने सुना है, कि माता पिता, तो बालक की एक पुकार पर दोड़े चले आते हैं, फिर आप क्यों नहीं आ रहे हैं, क्या मुझसे आपसन हैं बोलो भगवान, बोलो, बोलो जगत्पता, बोलो और धर्म की सफल्था से बढ़कर। अन्य क्या कर्म और उपलप्धी हो सकती है रे वालक। धर्म और कर्म का ज्ञान, तेरे जीवन को सुख्य बनाएगा? नहीं, नहीं, मुझे धर्म कर्म जानना भी नहीं है। मुझे केवल शिवदर्शन चाहिए। शवदायशन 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 धर्म न जानू, कर्म न जानू, मैं बालक अन जानू धर्म न जानू, कर्म न जानू, मैं बालक अन जानू कितना जानू, मैं हूँ तुहारी, बोले एक संता, बोले एक संता धर्म न जानू, कर्म न जानू, मैं बालक अन जानू अरी, अरी काली तु कहां पे चली गई थी? अरी बताती क्यों नहीं कि मेरा उपन्यू कहां है? कहां ले जाना चाहती है मुझे हाँ? चल, चल बाबा चल, चलती हूँ तेरे साथ उन की व्याख्या क्या होती है पाप की है क्या भाशा सुख दुख ग्यान की ग्यान के मुझे को यात नहीं परिवाशा यात नहीं परिवाशा इतना पता है मैं हूँ निरबल तुम हो शक्ती माँ तुम हो शक्ती माँ कर्म न जानू, कर्म न जानू, मैं बालक अंजानू बालक प्रट्यू खूुम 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 खूुश ८्यू भूुम बिली देख शखरो तुम ने किया था बाबा जन जन का कल्यान पर मेरे जीवन को हला हल कर डाला भगवा कर डाला भगवा किस अपराद का दंड भिया ये मुझे को कर नन धा मुझे को कर नन धा धर्म न जानू कर्म न जानू मैं बालक अंजा ले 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 नहीं नहीं आग नहीं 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 आग तुम तो सब के नाथ हो बोले मुझको अनाथ तुम ने किया क्यों जो ना किसी के संग किया वो मेरे साथ किया क्यों मेरे साथ किया वो देव तुमारे ले तो जग में सब हैं एक समान सब हैं एक समान धर्म न जानू कर्म न जानू मैं बालक अंजानू कितना जानू मैं हूँ तुमारी दोले एक संता बोले एक संता बोले एक संता बोले एक संता बोले एक संता प्रिय उपमन्यों मैं तुमारा आराध्य शिव हूँ आंके खोलो पुत्र आंके खोलो प्रभू मेरे भोले ना था प्रिय भक्त उपमन्यों मेरे द्वारा ली गई कठोर से कठोरतम परिक्षा में तुम खरे उत्रे हो इस अल्प आयू में निरे बालक होते हुए भी तुमने स्वर के प्रवलोबन तक को ठुकरा दिया मुझे तुम जैसे संतोशी प्राणी ही प्रिय हैं मैं तुमसे अत्यंत प्रसन हूँ तुम्हारा नाम नैश्टिक शिव भक्तों में अमर रहेगा बोले नाथ की जैयो आव पुत्रुपमन्यों पित्रभाव से मैं तुम्हें रिदय से लगाने के लिए उत्सुकू प्रभू आव पुत्रुपमन्यों मेरे आराथ्य, मेरे भोले नाथ, मेरे शिव, मेरे भगवन, मेरे स्वामी, मेरे आराथ्य, मेरे भोले नाथ, मेरे शिव मैंने कहा था ना दिवी कि तुम्हारा पुत्र व्योग शीग्र ही समाप्त होगा यह देखो, तुम्हें उपमन्यू के रूप में एक और पुत्र प्राप हुआ है, इसे तुम अपनी ममता का वर्दान दो, जाओ पुत्र माता पारुती को प्रणाम पुत्र उपमन्यू पुत्र उपमन्यू, पुत्र मा कहा था रहे तु तोने मेरा स्वपन साकार कर दिया, पुत्र स्वयरum भग्वान शेव और माता पार्वती ने तुझे अपना पुत्र विकार किया अरे शेव और पार्वती की जो कृपा तुछे प्राप्त हुई है वह तु देवगंड़ प्राप्त नहीं कर सकते देव तुल्य संपधा प्राप्त कर ली तुने पुत्र दिवराज, आज तो आप रसन मुद्रा में हैं, किन्तो इससे पूर जब आप आये थे, तब आपके मुख़ पर भय और चिंता अव्याप्त थे भगवन, एक तो देवर्शी नारत की सूचना ततपश्यास वैम मैंने सुना था, कि आप उपमन्यू को С्वर्गका स्वामी बना रहे हैं, उसे स्वर्गका स्वामी बनाने के लिए, स्वर्ग के पूर्व स्वामी, अठात मुझ्थ से, स्वर्ग का हरण होना भी तो अविश्यक होता इसी लिए मैं दुविधा की स्थिथी में था सत्य तो यह है देवराज कि नारत ने आपको प्रहमित किया और आप यहां चले आए किन्तु जो कुछ आपने देखा और सुना वो भी सत्य नहीं था समझ गया भोलेनाथ वो सब आपकी लीला थी उपमन्यू की परिष्या और आपकी लीला का अज्यान उस समय मुझे नहीं हो सका था भगवन मैं अपने अज्यान पूर्ण आच्रण के लिए लच्जित हूं और ख्षमा याचक भी भोलेश्वर मुझे शमा करे माता पाद्वती और भगवान शिव को मेरा प्रणाम भगवन मेरे पुत्र उपन्यू ने दरिद्रता में जन्म लिया और दरिद्रता में ही पला इसने घोर कष्ट सहे हैं दीनानाथ सुख के नाम से तो कभी इसका परिचे ही नहीं हुआ दूद पीने की इसकी इच्छा मैं कभी पूरी नहीं कर सकी भगवन देविका तुमने अपने पुत्र से कहा था कि शिव की अराधना करने से उसे दूद का सागर प्राप्थ होगा तुम्हारी इसी वानी को सत्य प्रमानित करने के लिए हम इसी समय उपमन्यों को शीर सागर प्रदान करते हैं जो कभी भी समाप नहीं होगा आओ मेरे साथ इस विशाल शीर सागर के दूद से सभी शे भक्तों की दूद की इच्छा पूंध होगी कोई भी अत्रिप नहीं रहेगा पूत्र मैं तुम्हें अक्षे वर्दान देती हूं कि तुम जिर कुमार रहकर शिर भक्ती तथा ज्यान के प्रकाश त्वारा जन जन में भक्ती और सत्भावना का प्रचार प्रसार करते रहोगे प्रभू अब उपमन्यों को आप ऐसा अक्षे वर्दान दे जो अद्बुत हो पुद्रुपन्यों तुम योग विद्या में पारांगत भुखत अपने असंक शिश्यों को योग विद्या प्रदान करोगे विद्यों सहित समस्त प्रहम विद्या तुम्हें सहज ही प्राप्ठ होगी तथा जगत की सर्व श्रेश सम्रिध्धी इच्छा मात्र से ही तुमारे सामने प्रकट होगी तुम जगत के परमसंतोशी प्राणी माने जाओगे प्रभू आपकी गुरुपा के अत्रिक अन्य मुझे कुछ भी इच्छा नहीं है प्रणाम देविश्वार प्रणाम माता आपके दर्शन हुए और और क्या देवर्शी और यही माता के आपके साथ साथ आपके इस भागेशाली पुत्र के भी दर्शन हुए जो भागे के विशे में देव गण से अधिक भागेशाली सिद्ध्य हुए है हाँ नारत उपमन्यू के रूप में पार्वती को एक और कुत्र की प्राप्ती हुई है केवल माता पार्वती को नारायण नारायण प्रभू माता पार्वती जिसकी माता है उसके पिता भी तो आ भी है आप दोनों को उत्तर प्राप्ति के लिए बधाई हो तुम्हारी बधाई तो हम ग्रहन कर लेंगे नारत किन्तु तुम्हारी लीला अत्यंत कश्टकारक होती है मेरी लीला, नारायड, नारायड, हेत रिकाल दर्शी, लीला कारी तो आप है, मैं कहां ये लीला वीला जानता हूँ जानते ही नहीं, तुम लीलाएं करते भी हो, तुमने हमारा इंदर रूप देखकर, इंदर को भेवीत कर दिया था देवराज इंदर की सभी इंदरियां दामा डोल हो गई थे, वो सब कुछ तो अब सिमट चुका है, किन्तु अब उपमन्यू को हमारे पुद्ध के रूप में देखकर, तुम कहीं कार्तिके और गणेश को प्रमित मत कर देना नारायन, नारायन, कहां देवराज इंदर और कहां आप दोनों में धर्ती आकास जितना अंतर है, तो मेरे आचरण में भी आप दोनों के प्रति अंतर अवश्य होगा प्रभू, मेरा विचार है, अब आपसे आज्या लेनी चाहिए हम भी साथ चलेंगे नारत हमारा आशिर्वात सदा तुम्हारे साथ है उपमन्य। हमें शमा कर दो बहन। मैंने तुम्हें कभी भी कश्ट देना नहीं चाहा। फिर भी मैं तुम्हारा दोशी हूँ। मुझे शमा कर दो बहन। नहीं भाई, सारा दोश तो मेरा है। अब राधिनी तो मैं हूँ। तुम दोनों को मैंने बहुत दुख दिये है। अपने पिता की संपत्ति पर घर्व करके आप सब लोगों का मैंने अपमान किया। मुझे एक्षमा कर दो देवी का बहन। मुझे एक्षमा कर दो। मामा जी और मामी जी आप दोनों व्यर्थी चिनता कर रहे हैं। जो कुछ हुआ, जो हो रहा है। और जो होगा वह सब भगवान शिव की कृपा से हुआ है। वे मेरी परिक्षा ले रहे थे। वे अप्रत्यक्ष परिक्षक थे। और आप प्रत्यक्षक, परिक्षप पूर्ण हो चुकी है। अब आप अपने आपको दोशी न माने, सब प्रसन्न है। आप भी प्रसन्न रहें। मेरी तो भगवान शिव से यही प्रार्थना है, कि आपको भी वही सुक्संपत्ती प्राप्थ हो, जो आपको कभी सुलब नहीं हुई। अरे, क्या। अरे, हम तो राजा रानी मत गए। और अपना बेटा राजकुमार है। यह तो अपने प्रियोकमन्यों के वानी का ही चमतकार है। बहल देविका, उपमन्यों के कारण हमें दूर से, भगवान भोले नात और माता पारवती के दर्शन भी हुए। और यह वैभव भी। हमारे लिए, सुक्ष वैभव की इच्छा कर, हमें सब कुछ प्रदान करने वाला। स्वैम, इस सादुवेश में क्यों? इसलिए मामी, अब मैं और मां, आश्रम बनाकर भगवान शिव की आज्यानुसार, ब्रह्म विद्या का प्रचार करेंगे। ओम नमस्षिवय, ओम नमस्षिवय। ओम नमस्षिवय। ओना मार्चिबाया